अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आपने अपने घर में आपकी अम्मी को बावर्ची खाने में रोटी या चपाती बनाते हुए देखा है? देखा है ना? हाँ, आप ज़रा सोचो तो, जब आपकी अम्मी जान रोटी बेलती है तो उनके हाथ किस तरह हरकत करते हैं, किस तरह वो अपने हाथों को हरकत देती हैं? हाँ, बिल्कुल सही बच्चों, अम्मी जान जब आटे पर बेलन रखकर चपाती या रोटी बनाती है तो हाथ की हरकत आगे और पीछे होती है। दोनों हाथ एक साथ आगे होते हैं और दोनों हाथ एक साथ पीछे होते हैं। बच्चों, जब आप घर से स्कूल जाते हो या स्कूल से घर वापस आते हो या घर से बाहर कभी भी कहीं जाते हो तो रास्ते में आपने बकरी, कुत्ता, गाय, बैल वगैरह तो देखा ही होगा ना। वो अपनी दुम को हरकत देते हैं, सर को हरकत देते हैं, पैर हिलाते हैं, अपने पैरों को हरकत देते हैं। चिड़िया या कौवा देखा होगा दरख्तों पर बैठे हुए, वो अपने परों को हरकत देकर एक जगह से दूसरी जगह उड़ते हैं, दरख्तों पर बैठते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम इसी तरह की मुख्तलिफ़ हरकत से जुड़ा हुआ एक सबक हमारी जमात दुवम की खेले करे सीखे इस दरसी किताब का सबक नंबर पाँच रक़्स पढ़ेंगे और सीखेंगे।